ओम शांति। आज दो फरवरी है और आज के बाबा के मधुर महावाक्य जो हमने प्रातः सुने, उनका स्पष्टीकरण और अपने लिए गुह्य बातें आज हम आदरणीय आशा दीदी जी से जानते हैं। ओम शांति दीदी।
ओम शांति।
दीदी, आज के बाबा के महावाक्यों का टाइटल है, मीठे बच्चे, खुदा तुम्हारा दोस्त है, रावण दुश्मन है, इसलिए तुम खुदा को प्यार करते हो और रावण को जलाते हो।
हम्म। स्वाभाविक है, जो दुश्मन होता है उसको ही जलाया जाता है ना,
जी।
और खुदा दोस्त को तो प्यार किया जाता है। तो बाबा हम बच्चों को कहते हैं, इस समय तुम्हारे सामने दोनों हैं, खुदा दोस्त भी है और रावण भी है। रावण भी कम शक्तिवान नहीं है, वो भी अपने पूरे जो भी उसको हथकंडे अपनाने हैं हम आत्माओं को अपने वश करने के, वो पूरे करता है। और प्यारे बाबा अपनी रूहानियत से हम बच्चों को उस रूहानी आकर्षण से जोड़ करके रखते हैं, छूट नहीं पाता। तो बाबा कहते हैं, रावण ने तुमको दुख दिया ना, अनुभव है ना, और खुदा दोस्त तुमको सुख दे रहा है ना, तो नेचुरल है जो एफिजी जलाएंगे दशहरे पर वो रावण की जलाएंगे, क्योंकि इसने हमको रावण माना ही रुलाने वाला, इसने हमको बहुत रुलाया, हमको अपने वश में किया, रुलाया, हमारे पिता से अलग किया, सब काम इसने किए, तो ये हमारा दुश्मन हो गया।
जी दीदी। और दीदी, आज बाबा ने हमें कहा है कि अगर हमें अनेकों की आशीर्वाद लेनी है तो हमें स्वयं भी पवित्र रहना है, दूसरों को भी आप समान बनाना है। इससे अनेकों की आशीर्वाद मिलती जाएगी और ऊंच पद पाते हैं।
हम्म। आशीर्वाद पाने के लिए बाबा के आज्ञाकारी रहना। जब आप किसी को सुख देते हैं तो सुख देने से अगले के मन से आपके प्रति दुआएं निकलती हैं, आशीर्वाद निकलता है।
ऐसे मीठा बाबा कहता है कि बच्चे, तुम्हें आशीर्वाद प्राप्त करनी है तो अपने आप को पावन बनाना है। जब पावन बनाओगे तब सच्ची सच्ची आशीर्वाद प्राप्त करते हो। बाप तो एनकरेज करता ही है पावन बनने के लिए, लेकिन बनना तो आपका काम है ना।
जी दीदी। और दीदी आज बाबा ने हमें कहा पुरानी दुनिया खत्म हो जानी चाहिए ना, तो पुराना घर खत्म हो नया घर बनता है, वैसे यह पुरानी दुनिया भी खलास होनी है। तो क्या खलास होना है दीदी इस दुनिया में?
क्या खलास होना है? सब चीज़ हो जाती है, दुख खत्म हो जाता है, देहाभिमान खत्म हो जाता है, रावण राज्य खत्म हो जाता है, और रावण राज्य से जनित सब चीज़ें भी समाप्त हो जाती हैं। जो कुछ हम इन आँखों से देखते हैं ये सतयुग में नहीं होगा, ये सब इस दुनिया की है, और कलयुगी दुनिया की कोई भी चीज़ सतयुग में नहीं जाती है। इसलिए ये सब कुछ परिवर्तन हो जाता है, जिसमें प्रकृति भी आ जाती है, हम आत्माएं भी आ जाती हैं, हमारे शरीर भी आ जाते हैं, सब कुछ आ जाता है। तो वो सारा परिवर्तन शिव बाबा हम बच्चों का कर देते हैं। अभी हमारा कर्म और धर्म यही है कि हम बाबा के कार्य में सहयोगी बने और जो परिवर्तन है उस कार्य में हम सम्मिलित हों।
जी दीदी। फिर दीदी आज बाबा ने दिल्ली को भी याद किया है मुरली में। बाबा ने कहा कि रावण राज्य में भी दिल्ली कैपिटल है और राम राज्य में भी दिल्ली कैपिटल होती है। अभी बाप कहते हैं तुमने विश्व का राज गवाया है, मैं फिर तुमको देता हूँ, तुम मेरी मत पर चलो। और बाबा ने आज दीदी गले की माला बनने को कहा कि हम सभी बाबा के पास चले जाएंगे, मेरे गले की माला बनकर फिर विष्णु की माला बन जाएंगे।
दो बातें आ गई इसमें, एक तो दिल्ली कैपिटल और दूसरा रुद्रमाला। तो बाबा ने हमें बताया है, ये भी दिल्ली की खुशकिस्मती है कि सारा कल्प में ही वो राजधानी रहती है।
जी दीदी।
दिल्ली का कभी नाश नहीं होता, भारत का नाश नहीं होता तो दिल्ली का भी नहीं होता। अविनाशी है, परिवर्तन जरूर होता है लेकिन अविनाशी है।
तो बाबा ने बताया कि वो आज भी राजधानी है और सतयुग में भी राजधानी होगी, भले हम उसको दिल्ली नहीं कहेंगे, हम उसको इंद्रप्रस्थ कहेंगे, लेकिन होगी वो दिल्ली ही। तो बाबा की ये बात है दिल्ली राजधानी के बारे में। तो दिल्ली राजधानी वालों को नशा है कि हमारी राजधानी जो है वो अविनाशी है। और दूसरी बात जो बाबा ने कही है कि तुम पहले मेरे गले की माला बनते हो, फिर तुम बनते हो विष्णु के गले की माला। ये बाबा कहते हैं इसलिए कि जब हमें पहले पहले बाबा से मुलाकात होती है, परिचय होता है, तो आत्मरूप का होता है कि मैं आत्मा हूँ, ये मुझे रियलाइजेशन होती है, वो मेरा पिता परमात्मा है, ये रियलाइजेशन होती है।
जी।
तो जो आत्मा है वो तो सब आत्माएं हैं, और वो शिव बाबा के गले की माला है, रुद्र माला। और जो विष्णु की माला है वो रुद्र माला में आने के बाद जो हम पढ़ाई पढ़ते हैं, पढ़ाई पढ़ते हैं, सेवा करते हैं, ऊंच पद की प्राप्ति का पुरुषार्थ करते हैं, फिर वो विष्णु की माला बनती है। तो पहले हम सबको बनना है रुद्र माला का मणका, फिर हम बनते हैं विष्णु की माला का मणका।
जी दीदी, आत्मिक स्मृति से ही हम फिर उसके बाद में आगे ट्रांसफ़र होंगे। और दीदी इसमें बाबा ने आज ये भी कहा कि कहते हैं ब्रह्मा की आयु शास्त्रों में सौ वर्ष है, तो यह जो ब्रह्मा है जिसमें बाप बैठ वर्षा दिलाते हैं, उनका भी शरीर छूट जाएगा।
हम्म हम्म ये बाबा ने देखिए कितने साल पहले बात बताई है। हम लोग सोचते थे कि ब्रह्मा कभी भी जाएगा, हम लोग आ, सब इकट्ठे रहेंगे, लास्ट में हम लोग रह जाएंगे, आ, मम्मा बाबा हम बच्चे, हमारा संसार होगा, फिर सत्युग आएगा। लेकिन बाबा हर राज को, बाबा टीचर है ना, तो टीचर अपने बच्चों को हर राज जितनी जितनी उनकी बुद्धि मैच्योर होती जाती है, अंडरस्टैंड करने के योग्य बनती है, वैसे वैसे वो हर राज खोलते हैं। तो ये राज बाबा ने खोला कि ब्रह्मा की आयु सौ वर्ष कहते हैं, तो एक दिन ऐसा आएगा जो ये भी अपना शरीर त्याग देगा। अब सौ वर्ष जो हैं वो साकार और अव्यक्त दोनों के मिला के जब से ब्रह्मा का पाठ शुरू हुआ, लखी बाबू का नहीं, जब से ब्रह्मा का पाठ शुरू हुआ तब से लेकर के माने जाते हैं।
जी।
दीदी आज बाबा ने मुरली में स्वयं और कृष्ण के बीच का जो महीन अंतर है उस पर भी आ, हमें कहा। बाबा ने कहा कि ये भारत भूमि अविनाशी और सबसे उत्तम है, जहाँ बाप आकर अवतार लेते हैं। शिव जयंती भी यहाँ मनाई जाती है। सिर्फ कृष्ण का नाम डालने से सारी महिमा ही खत्म हो जाती है।
बाबा हम बच्चों को जो मूल भूलें हमने की हैं वो बाबा रियलाइज़ कराते हैं। अनेक अनेक भूलें हैं, उसमें एक भूल ये है कि बाप की जगह बच्चे का नाम डाल दिया। क्यों डाल दिया? क्योंकि शिव बाबा निराकार है, श्री कृष्ण पहली आत्मा है, मनमोहक है, तो उसको ही हमने मान लिया कि इन्होंने ही किया होगा। लेकिन शिव बाबा ये स्पष्ट करते हैं कि बच्चा बच्चा है, पिता पिता है। बच्चा पिता जैसा बन सकता है, लेकिन पिता तो नहीं बन सकता। अपने बच्चों का पिता बन सकता है, पिता तो नहीं बन सकता। जैसे कभी-कभी स्कूल कॉलेज में कोई अच्छा स्टूडेंट, ये प्रोफेसर जैसी, प्रोफेसर जैसी है, प्रोफेसर नहीं है, प्रोफेसर जैसी है, प्रोफेसर प्रोफेसर है।
हम्म।
तो बाबा ये बात हम बच्चों को स्पष्ट करते हैं कि इस एक भूल के कारण कितना नुकसान हुआ है।
जी जी। और दीदी आज बाबा ने हमें वरदान में कहा है, अश अधिकारीपन की स्थिति द्वारा बाप को अपना साथी बनाने वाले सदा विजयी भव। जिसमें आज बाबा ने कहा है कि बाबा को अपना बनाने का सहज तरीका है अधिकारीपन की स्थिति। तो अधिकारीपन की स्थिति में बाबा ने कहा व्यर्थ संकल्प, अशुद्ध संकल्प की हलचल नहीं हो, बुद्धि जो है वो अनेक रसों में डगमग ना हो, एकाग्रता परखने की, निर्णय करने की शक्ति, पूरा ही होमवर्क है दीदी आज वरदान।
हम्म। तो बाबा ने ये जो बात कही है, बाबा से लेने की बात, दाता देता है, लेकिन लेने वाले पर निर्भर करता है। कई बच्चे वरदान लेकर के भूल जाते हैं, कई बच्चे उसको वरदान समझते ही नहीं हैं, कई बच्चे विश्वास नहीं करते हैं।
वरदाता दे रहा है, लेकिन अगर मेरी बुद्धि की झोली में छेद है या वो झोली ठीक खुली हुई नहीं है तो वरदान उसमें नहीं टिकता है। मधुबन से जब पार्टीज लौटती थी तो हम लोग दिल्ली में, आपको बाबा ने क्या वरदान दिया? वेल, बाबा ने मुझे ये कहा तो है, परंतु मुझे लगता नहीं कि मैं ये हूँ। जिसका अर्थ ये हुआ कि मैं वरदाता से वरदान लेकर के भी खाली हाथ हूँ, मैं उसको यूज़ नहीं किया। वरदाता ने मुझे वरदान दिया, मैं उसको ले तो लूँ, स्वीकार तो कर लूँ, उसमें मुझे मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। ये बात में हम भूल जाते हैं। वरदान जिसमें हमको मेहनत न करनी पड़े, वो चीज़ है। तो बाबा कहते हैं सारा लेने पर निर्भर करता है, आप कैसे बाबा से लेते हो उस पर निर्भर करता है।
तो उसके लिए दीदी हमको बाबा ने कहा एकाग्रता भी रखनी है, परखना भी है कि ये मुझे मिल रहा है और निर्णय करके उसको अमल में भी लाना है।
यस,
जी। और दीदी आज का स्लोगन है, राजयोगी वह है जो सेकंड में सार से विस्तार और विस्तार से सार में जाने के अभ्यासी है।
राइट। सार से विस्तार, विस्तार से सार, इसकी प्रैक्टिस होनी चाहिए। राजयोग एक अथॉरिटी हो जाती है और सब्जेक्ट की मास्टरी, तो उसमें ये एक्सपेंशन और वो हम लोग कर ही सकते हैं।
जी थैंक यू दीदी। तो आज बाबा ने मुरली में बहुत ही गुह्य बातें हमें जो बताई हैं, अवश्य ही हम सब इन बातों को अपने जीवन में उतारने के लिए बाबा द्वारा दिए गए इशारों पर चलते रहेंगे। थैंक यू दीदी।
ओम शांति।
ओम शांति।